उत्तरप्रिदेश के मिर्जापुर से एक ऐसी ख़बर साबने आ रही है जिसे सुनकर साध आप भी हैरान हो जाए जहां एक यूवक के मुबाइल चोरी करने पर उसको पेड़ से लटका कर तालिबानी सजा दी गई और ऐसे में यूवक की मा का आरोप है कि जब तक वो वहाँ पहुची तो उसके बेटे को पेड़ से लटका कर उसके शरीर पर मिर्च लगा कर पिटाई की जा रही थी वहाँ पुलिस के पहुचने पर उसके बेटे को पेड़ से नीचे उतारा गया जहाँ पुलिस ते एक यूवक को भी हिरासत में ले लिया है दरसभी पुरा मामला मिर्जपुर के ड्रम डंगज थाना चेतर के महोगडी गाउ का है जहाएक मोबाइल चोरी के आरोफ में एक यूवक को रस्ती से बात कर पेड़ के सहारे उल्टा लटका कर बेरहमी से पिटाई कर दी गई इस दोरान चारो तरफ लोगों की भील लगी रही और सभी लोग यूवक की बेरहमी से पिटाई का तमाशा देख रहे थे तो कुछ लोग मोबाइल से वीडियो और तस्वीर भी बनाते रहे लेकिन कोई यूवक को बचाने के लिए आगे नहीं आया यूवक जान की भीक मांगता रहा बार बार कहता रहा की मर जाओंगा रसी खोल दो इसके बावजूद भी लोग तमाशा देखते रहे वाई आई पी सिंग ने लिखा की ये मिर्जापुर यूपी का नहीं लगता है जहां खुले आम तालिबानी सजा दी जा रही है ये सच में जंगल राज है कानून का डर बिलकुल खत्म हो गया है